Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, today I am discussing important topic which are mostly asked in different exams, people and environment. Okay, people and environment से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या फिर आप कह सकते हो environment and ecology. Environment and ecology से काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे आपका एन टी ए नेट है या फिर सी टेट है एग्ज़ाम, या फिर आपके स्टेट्स के जो भी टी ई टी एग्ज़ाम्स होते हैं टीचिंग के, और के वी एस के, एन वी एस के, T G T, P G T, जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं उन सभी में क्वेश्चन पूछा जाता है आजकल है। और आपका एस एस सी एग्ज़ाम है या R R B, N T P C का एग्ज़ाम जो है, तो अपकमिंग एग्ज़ाम्स आपके काफ़ी होने वाले हैं। आर आर जैसे आपका एस एस सी का है या R R B, N T P C, N T A NET, तो इन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट आपका है पीपल एंड इन्वायरमेंट, या आप कह सकते हो इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी। तो आज हम इसको स्टार्ट करते हैं। आप लोग इसको अच्छे से वॉच कीजिए, अच्छे से समझिए और इसको अपने नोट्स में ज़रूर इंक्लूड कर लेना। आप इसको अपने खुद के नोट्स बना लेना और इसको टाइम टू टाइम आप रिवाइज करते रहना। देखना आपका जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आप अपीयर होने जा रहे हो वहाँ आपको इसमें से काफ़ी क्वेश्चन मिलेंगे, चाहे वो आपका किसी स्टेट का पीसीएस एग्जाम दे रहे हो आप, या फिर आर ओ, ए आर ओ, या जितने भी आई थिंक जितने भी मुझे जहाँ तक एक्सपीरियंस है, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं या अपकमिंग एग्जाम्स होने वाले हैं, उन सभी में पीपल एंड इन्वायरमेंट या इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। ठीक है, तो हम इस टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं, तो इसको स्टार्ट से लेकर एंड तक डिस्कस करेंगे। आप लोग अच्छे से वॉच कीजिए और इसको अपने नोट्स में इंक्लूड करके टाइम टू टाइम रिवाइज करते रहना, और आप जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जा रहे हो उसमें आप डेफिनेटली सक्सेस गेन करोगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला इसमें आता है ऑर्गेनिज्म। ओके, तो ऑर्गेनिज्म क्या होता है? Any living system such as animal, plant, fungi, protist, archaea या बैक्टीरिया। ठीक, तो ये सभी आपके क्या हैं? ऑर्गेनिज्म हैं। एनीथिंग लिविंग सिस्टम, ठीक, एनी जैसे आपका एनिमल है, प्लांट है, फंगीज है, बैक्टीरिया है, ये सभी आपके क्या हैं? ऑर्गेनिज्म हैं। Okay, all known types of organism are capable of some degree of response to stimuli, reproduction, growth and development. तो ये ऑल जितने भी जाने जाते हैं आपके ऑर्गेनिज्म, उसमें से कुछ ऐसे हैं जो कैपेबल हैं किसी डिग्री में रिस्पॉन्स देने को, जैसे कि आपका रिप्रोडक्शन, ग्रोथ या डेवलपमेंट, इसके बेसिस पे। ओके, एंड होमोस्टेसिस, और कुछ ऐसे हैं जो रिस्पॉन्स नहीं दे सकते, जैसे आपका टेम्परेचर है, temperature of human body remain constant 98 degree Fahrenheit. ठीक है, क्लियर।
तो उसके बाद आपका है प्रोटिस्टा। तो प्रोटिस्टा क्या है? ट्रू न्यूक्लियस है, ठीक है। इसमें प्रोटिस्टा में ट्रू न्यू, ट्रू न्यूक्लियस होता है। और उस, और इसके बाद आपका आता है मोन, मोनेर, मोनेरा, ठीक है। तो मोनेरा क्या होता है आपका? प्रिमिटिव न्यूक्लियस, ठीक, इसमें प्रिमिटिव न्यूक्लियस होता है। प्रिमिटिव न्यूक्लियस काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका मीनिंग क्या होता है? R DNA plus R N A plus membrane, ठीक है। तो डीएनए का मतलब क्या होता है? Deoxy ribo nucleic acid. RNA का मीनिंग होता है राइबो न्यूक्लिक एसिड, और मेम्ब्रेन आप तो जानते हो। तो तीनों का कॉम्बिनेशन आपका प्रिमिटिव न्यूक्लियस बनाता है, जिसका मोना, मोनेर का है, ठीक है, मोनेरा। अगला है बायोलॉजिकल हायरार्की। तो बायोलॉजिकल हायरार्की क्या होती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे आपसे पूछ लेता है क्वेश्चन, ओके। तो सबसे पहला डोमेन है, फिर प्रोटिस्टा है, फिर है आपका फाइलम, फिर है class, next order, family, genus, species, ठीक। तो आपकी जो प्रोटिस्टा और फाइलम ये सेकंड स्टेज पे आती है। पहली स्टेज आपकी है डोमेन, दूसरी है प्रोटिस्टा और फाइलम एक ही दूसरी स्टेज में मानी गई है, तीसरी है क्लास, फोर्थ है ऑर्डर, नेक्स्ट फिफ्थ आपकी फैमिली, सिक्स पोजीशन पे जेनस और सेवेंथ पोजीशन पे स्पीसीज हैं, ठीक है। तो इसको एक टैग लाइन से याद करते हैं इनका ऑर्डर। तो डी डोमेन का डी, तो इसको हम शॉर्ट में लिख सकते हैं D P C O G D P C O F G S, ठीक है। तो इसको एक टैग लाइन में बनाते हैं, dumb kids prefer candy over fancy green salad, ठीक है। तो डी का मतलब हो गया आपका डंप, और फिर पी का मीन्स हो गया आपका प्रिफर, सी का मीन्स कैंडी, ओ का मीन्स ओवर, और एफ का मीन्स फैंसी, जी का मतलब ग्रीन, एस का मतलब सलाद, ठीक है। तो यहाँ पे डी का मीनिंग आपका डोमेन से है, पी का मीनिंग आपका प्रोटिस्टा से है, और फिर सी का मीनिंग आपका क्लास से है, ओ का मीनिंग ऑर्डर से है, एफ का मीनिंग फैमिली से है, जी का मतलब जेनस से है, और एस का मतलब स्पेसीज से है, ठीक है। तो इस तरीके से हम याद कर सकते हैं क्या, dumb kids prefer candy over fancy green salad, okay. तो काफ़ी इजी हो जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि जैसे फैमिली के बाद क्या आता है, जेनस आता है, ठीक है, क्लियर। तो इसको अच्छे से आप इमेज बना लेना और अपने कॉपी में नोट डाउन करना और टाइम टू टाइम रिवाइज करते रहना, ठीक है। इस ट्रिक से आप इसको बायोलॉजिकल हायरार्की को याद कर सकते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये है, ओके। और आपको अभी तक कोई डाउट इसमें हो तो पूछ सकते हो, ठीक है। मैंने आपको डिस्कस किया है पीपल एंड एनवायरनमेंट से रिलेटेड टॉपिक, ओके। इसके बाद है इकोलॉजी। तो इकोलॉजी क्या होती है? Scientific study of the related Living organism with each other and with their environment, ये आपका इकोलॉजी कहलाता है। ठीक है, तो साइंटिफिक स्टडी ऑफ रिलेशंस, तो जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनका आपस में रिलेशन एक दूसरे से और अपने इन्वायरमेंट से, ये इस चीज़ की स्टडी इकोलॉजी कहलाती है। ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिज्म जो कि एक दूसरे से किस तरीके से रह रहे हैं, उनका रिलेशन, और तो scientific study of relations of living organism with each other and their environment. तो मीन्स बायोटिक जो कंपोनेंट हैं जीवधारियों का एक दूसरे से रिलेशन और अपने इन्वायरमेंट के प्रति जो भी रिलेशन है उसकी स्टडी करना ही इकोलॉजी कहलाती है। ठीक है, क्लियर। अगला है इकोलॉजिकल नीच। इकोलॉजिकल नीच तो ये क्या होता है? The functional characteristics of a species in its habitat. ठीक, तो ये आपकी क्या होती है? Functional characteristics of a specific specie species in its habitat. तो किसी एक स्पेसीज की फंक्शनल कैरेक्टरिस्टिक्स ये आप क्या कहलाती है? इकोलॉजिकल नीचे कहलाती है। तो नीचे क्या है? Niche is an unique to a specific, niche is an unique to a species in the habitat. ठीक है, नीचे क्या होती है? नीचे इज एक यूनिक स्पेसीज हैबिटेट में कहलाती है। ठीक है, जैसे इसका एग्जांपल आप समझ सकते हो, in forest the work which done by lion can't do anyone. तो इसको आप अच्छे से समझ सकते हो। नीचे का मीनिंग क्या होता है? जिस प्रकार से एक जंगल में जो काम शेर का होता है वो काम कोई और नहीं कर सकता। ठीक है, वो पर्टिकुलर शेर ही काम कर सकता है। ठीक है, तो ये एक्चुअली क्या है? नीचे को डिफाइन करता है। तो नीचे ऐसे लिविंग बींग्स होते हैं जिनका काम कोई और नहीं कर सकता। ओके, नेक्स्ट आपका स्पेसीज। तो स्पेसीज में largest group of similar populations of organisms whose members are capable of interbreeding and to produce fertile offsprings. Okay, तो ये आपका स्पेसीज कहलाता है। ठीक है, ला क्या हुआ स्पेसीज का? Largest group of similar populations of organisms whose members are capable of interbreeding and to produce fertile offsprings. Okay, तो ये आपका हो गया स्पेसीज। नेक्स्ट आपका है स्पेसिएशन। ओके, तो स्पेसिएशन क्या है?
Process by which new species are formed and evolution is the mechanism by which speciation is brought about population. Brought about, तो ये आपकी क्या हो गई, स्पेसिएशन हो गई। Process by which new species are formed and evolution is the mechanism by which speciation is brought about. ठीक है, तो ये हो गई आपकी स्पेसिएशन। अब बात करते हैं पॉपुलेशन क्या होती है। A group of freely interbreeding, interbreeding individuals of the same species present in a specific area at a given time. Local population of a given are called demon, demes. Okay, तो ये आपका पॉपुलेशन कहलाती है, group of freely interbreeding individuals of the same species present in a specific area at a given time. Clear? तो ये पॉपुलेशन हो गई। उसके बाद है कम्युनिटी क्या होती है, तो group of organism of different species living in a common area. Okay, तो ये आपकी कम्युनिटी कहलाती है, कॉमन एरिया आप कह सकते हो, इंक्लूड मल्टीपल पॉपुलेशन। ओके, तो ये कम्युनिटी है। कम्युनिटी क्या हुई, group of organism of different species living in a common area. Okay, clear? तो फ्रेंड्स आई थिंक आपको इतना समझ में आ गया होगा। मैंने आपको डिक्टेट किया है कम्युनिटी के बारे में, उसके बाद पॉपुलेशन के बारे में, फिर आपको डिस्कस किया है स्पेसिएशन के बारे में, तो फिर है स्पेसीज। तो इनकी फुल फॉर्म कभी-कभी आपसे, अ, इन सभी को दे देगा ऐड स्टेटमेंट वाइज, और आपसे पूछ लेगा कि मैच करके दिखाओ। ठीक है, तो इसी प्रकार का क्वेश्चन पीसीएस और यूपीएससी में काफ़ी पूछा गया है कि स्पेसीज क्या होती हैं, स्पेसिएशन क्या है। ओके, और ये क्वेश्चन आपके यूपीएससी में पूछा जा चुका है नीचे। ठीक है, नीचे के बारे में पूछा गया है, स्पेसीज के बारे में पूछा गया है। ठीक है, इससे क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। आप इनको अच्छे से वॉच करके अपने नोट्स में इंक्लूड कर लेना और टाइम टू टाइम रिवाइज भी करते रहना, देखना आपसे क्वेश्चन जब भी आएगा तो आप कर लोगे। ओके, तो इससे आगे जो भी क्वेश्चंस हैं, जो भी टॉपिक्स हैं इन पीपल एंड एनवायरनमेंट से रिलेटेड या, हम्म, EnvironmentEcology के, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगा। तब तक के लिए थैंक यू।